मैम, लगातार हरियाणा में विधानसभा चुनाव का रण चल रहा है, प्रचार चल रहा है, लेकिन बीते कई दिनों से, दस दिन से भी ज्यादा हो गए आप दिल्ली में, क्या कारण? आप दिल्ली में जो हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, केंद्र में मंत्री भी रही, यूपीए सरकार में कई राज्यों के प्रभारी रही, लेकिन अपने ही राज्य में चुनाव प्रचार से दूर।
वो तो अब निकल निकल जाएंगे हम दो तीन दिन में और फिर चुनाव प्रचार के लिए ही रहेंगे।
लेकिन क्या कारण जो नाराजगी की बातें आ रही थी, पार्टी में नाराज हैं, चाहे वो टिकट वितरण को लेकर के बातें की गई, कुछ बयानबाजी को लेकर के की गई, क्या उस बात को लेकर अब सही ठीक हो गया है सब कुछ?
देखो, कुछ मुद्दे होते हैं और ये मुद्दे थे और सीरियस मुद्दे हैं ये, और इनको पार्टी के अंदर ही उठाना होता है।
तो वो आपने मल्लिकार्जुन खड़गे जी के आगे, पार्टी के आगे ये बात रख दी।
ये डिस्कशन होती है इन चीज़ों की।
मैं एक बात कह रहे थे कि क्योंकि मैंने इस तरह कहा, आप केंद्र सरकार में मंत्री भी रहे हैं, यूपीए सरकार में, आप हम बात करें कई राज्यों में प्रभारी भी रहे हैं, हरियाणा की अध्यक्ष भी रही हैं, लेकिन जब हरियाणा को टिकट को वितरण होता है वहां कोई ज्यादा भूमिका नजर नहीं आई, ना स्क्रीनिंग कमेटी में ना सीईसी में। तो जो टिकट वितरण हुआ, उकलाना की उकलाना की बात करें, नारनौंद की बात करें, कई और जगह की, क्या वो सही हुआ है? क्योंकि जो आपने मांग रखी थी, आपके समर्थक थे, वो तो निराश नजर आ रहे हैं।
क्या बिल्कुल निराश हैं, और इसको मैं नकार भी कैसे सकती हूँ? कैसे नकार दूं मैं इस बात को? नहीं नकार सकती। है कुछ बातें हुई हैं, ये सच्चाई है।
तो ऐसे में जो आंकड़ा था, अस्सी पार की बातें, पिचहत्तर पार की बातें, बयासी की बातें, नवासी सीटों पर हो, लगता है उसमें कुछ दिक्कत तो रहेगी आसपास में।
नहीं, देखो वो अलग चीज़ है। हम सब कांग्रेस पार्टी के सिपाही हैं और कांग्रेस की जीत के लिए सब काम करेंगे।
लेकिन कब से छब्बीस तारीख की चर्चाएं तो आ रही थी, क्या चुनाव प्रचार में आ रहे हैं? हम रणदीप सुरजेवाला उनका ट्वीट भी देखा था कि नरवाना जा रहे हैं आप चुनाव प्रचार के
मेरी बात हुई है उनसे भी और दूसरी जगह भी, क्योंकि नरवाना उनके उनका हल्का पहले रहा है और अब वो सिरसा का हिस्सा है, तो उनसे बात हुई कि कब कैसे मीटिंग हम करें, तो कई जगह जाना है, उसमें नरवाना भी है।
लिए। एक प्रश्न जरूर, जब भी हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे भी चर्चा है, तमाम बातें भी, और कहना कि हमारे भी सूत्र कुछ ऐसा कहते हैं, जो टिकट वितरण हुआ उसमें बहत्तर से अठहत्तर समर्थक भूपेंद्र हुड्डा के, आपके लिए कहा जाता है पांच से नौ, दो रणदीप सुरजेवाला, एक चौधरी बीरेंद्र सिंह का बेटा, क्या ये ऐसा ही आंकड़ा रहा? आप इस आंकड़े से सहमत थे?
<laughs> सहमत थे नहीं थे वो एक अलग बात है और वो पार्टी के अंदर की बात है। टिकट एक को मिलता है, हम करते हैं अपनी अपनी रिकमेंडेशन हम देते हैं, सिफारिश देते हैं, उन पर पार्टी विचार करती है, लेकिन कहाँ कब कैसे टिकट वो दे पाते हैं और किसको कितना इन्वॉल्व करते हैं, ये तो अब ऊपर ये जो कमेटी बनी थी उनका काम था और वो उन्होंने जो जैसे किया उसके ऊपर मैं टिप्पणी नहीं करूंगी।
चलिए, इसमें कोई दो राय नहीं, मुख्यमंत्री बनने के लिए पहले विधायक होना जरूरी नहीं है, चुनाव तो बाद में भी हो जाता है। लेकिन आप खुद उकलाना से चुनाव लड़ना चाहते थे, विधानसभा में तो आपको उम्मीदवार नहीं रहे, तो आखिर किस तरीके से अब आगे देखते हैं। हालांकि तय पार्टी ने उस समय करना है, पार्टी के निर्णय होंगे, विधायक दल के निर्णय होंगे,
वो तो अब आगे पार्टी देखेगी ना, हाईकमांड देखेगा, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है।
आप पार्टी से कुछ उम्मीद कर रहे हैं कि आपके नाम को लेकर यहाँ कम से कम चर्चा?
दे, देखो, ये पार्टी का अंदरूनी मामला और जब चुनाव हो जाता है उसके बाद ये फैसला होता है और ये तभी होगा। हम अभी क्यों कॉम्प्लिकेट करें मामले को, अभी तो सब काम करें कि सरकार बने हमारी पहले।
जैसे ही आपकी नाराजगी की जो बातें चल रही हैं, साथ साथ ये भी चल रहा है कि अनुसूचित जाति से जुड़े लोगों की अनदेखी, दलित समाज की अनदेखी, यहाँ तक कि केंद्रीय मंत्री, पूर्व में हरियाणा के मुख्यमंत्री आए मनोहर लाल और कई नेताओं ने तो निमंत्रण भी दिया आपको कि इनका हरियाणा में अनदेखी हो रही है, महिलाओं की भी, दलित वर्ग की भी, उनको तो आपको निमंत्रण तक मिला है भाजपा का।
उनकी उनकी पार्टी में कितनी <laughs> इज्जत दे देते हैं। तो एक सामाजिक व्यवस्था है, सामाजिक व्यवस्था और सामाजिक मानसिकता कुछ लोगों की, खास करके जो लोग ऐसी जगहों पर बैठे हैं, वो तो उनको देखना पड़ेगा अपने गिरेबान में झांकें कि क्या कितना इंसाफ जो वन, सो कॉल्ड वंचित वर्ग रहा है उनको कितना इंसाफ मिल रहा है। ये तो सभी पार्टियों को और सबको देखना ही चाहिए।
एक अंतिम प्रश्न है, क्योंकि इसलिए ये प्रश्न आपसे जरूरी है, आप प्रदेश के अध्यक्ष भी रहे हैं, कई बड़े ओहदे पर रहे हैं, तो क्या आप दिन कम है, तो ऐसे में केवल कुछ ही विधानसभाओं तक प्रचार के लिए आप जाने वाले हैं? रोड मैप तो तैयार किया होगा कहीं ना कहीं, क्या जाने वाले हैं या फिर तमाम बाईस जिलों को लेकर रणनीति आपकी है?
अब टाइम सीमित है और उसको देखते हुए फैसला होगा कि कहाँ कितने में जा सकते हैं।
केवल अंबाला सिरसा?
उसके अलावा भी है, उसके अलावा भी है।
चलिए, धन्यवाद कुमारी शैलजा जी, उन्होंने तमाम बातें रखी अपनी पार्टी को लेकर के भी, साथ ही साथ उन्होंने आगामी चुनावी प्रचार को लेकर के भी बात रखी कि छब्बीस तारीख से यानी कि जल्द चुनाव प्रचार के लिए वो।